हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर Mishra Education में स्वागत है। मैं Himanshu Mishra यहाँ पर आपके टीजीटी, पीजीटी एवं GIC lecturer में जो पोस्ट आई है उसमें फिजिक्स के लिए आपका हेल्प कर रहा हूँ। हम लोग इस पर पहले से एक दो वीडियो बना चुके हैं। पहला वीडियो हमने बनाया था सिलेबस के डिस्कशन के बारे में, दूसरा वीडियो हमने बनाया था सिलेबस की स्टार्टिंग की थी इलेक्ट्रिसिटी पोर्शन का, जिसमें हमने Gauss's law को स्टार्ट किया था। लेकिन Gauss's law को हम वहाँ पर अभी नहीं कर पाए हैं, क्योंकि Gauss's law अगर हमारे सिलेबस में दिया गया है तो वो सिर्फ आप समझिए कि उसके पीछे कुछ हिडन सिलेबस है। उस हिडन सिलेबस को हमें बेसिक्स तौर पे लेना है, मतलब Gauss's law के बेसिक के लिए हमें लेना पड़ेगा, जिसको हमने चार्ज चार्ज पढ़ा जिसके लिए, और उसके बाद फिर हम लोगों ने चार्ज की properties पढ़ी। फिर उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द चार्जेस, ये प्रीवियस वीडियोस में हो चुके हैं। आज की वीडियोस में हम Coulomb's law पढ़ेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ेंगे और electric field lines, और उसके बाद एरिया वेक्टर। तो ये आज की वीडियो का कंटेंट होने वाला है और आपको निश्चित तौर पे यहाँ पे कुछ नया मिलने वाला है। तो वीडियो को वीडियो के एंड तक बने रहिए और जो भी आज के डिस्कशन का पार्ट होगा वो आपको हैंड रिटन notes हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगा। लिंक मैं आपके नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जिससे आप वहां डायरेक्ट जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिर्फ आपको एक तरीके से देखना है और सुनना है, हालांकि आप इन चीज़ों से रूबरू हैं, लेकिन फिर भी एक रिवीजन हो जाएगा और कुछ आपको नया महसूस होगा। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आ, हम लोग बात कर चुके हैं चार्ज और चार्ज की properties से। तो अब अगर चार्ज है तो दो चार्जेस के बीच की इंटरेक्शन की बात करते हैं और वो इंटरेक्शन का जो लॉ है उसे हम Coulomb's law के नाम से जाने जाते जानते हैं। तो Coulomb's law सिंपल, मैं Coulomb's law के रिक्वायरमेंट पे नहीं जा रहा हूं, बस ये बता रहा हूं कि Coulomb's law क्या होता है। Coulomb's law दो चार्जेस के बीच में फोर्स प्रोवाइड करता है। अगर हमारे पास चार्जेस Q1 Q2 है, उनके बीच का डिस्टेंस r है, तो कूलम्स ने बताया कि इनके बीच का जो फोर्स होगा वो होगा one by four pi epsilon naught Q1 Q2 upon R square. ये Coulomb's law का फोर्स का फॉर्मूला है, ये हम लोग इंटर लेवल में पढ़ते आ रहे हैं। यहाँ पे one upon four pi epsilon naught एक कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू होती है nine into ten to the power nine newton metre square per coulomb square. और एप्सिलॉन नॉट क्या है? एप्सिलॉन नॉट हमारी permittivity of the free space, निर्वात की विद्युतशीलता। अच्छा, notes हमारे पास जो आपको टेलीग्राम पे मिलेगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों का समन्वय रहेगा, तो जो हिंदी मीडियम से एग्जाम देना चाह रहे हैं उनके लिए भी कोई समस्या नहीं है।
ठीक है, और एप्सिलॉन नॉट होता क्या है, हम जरा इसके बारे में आते हैं। तो एप्सिलॉन जो सिंबल होता है, विद्युतशीलता का नाम देते हैं, परमिटिविटी का नाम देते हैं, ये एक तरीके से जैसे चार्जेस जब फ्लो करता है करंट के लिए, तो करंट जो उसके रास्ते में बाधा आती है, रुकावटें आती है, उसे हम लोग रेजिस्टेंस के नाम देते हैं। वैसे ही अगर हम क्या करें, किसी मीडियम में जो इलेक्ट्रिक फोर्स को रजिस्ट करे, अपोजिशन करे, वो हमारा परमिटिविटी बोला जाता है। अगर ये नॉट लगा है तो हम इसमें स्पेस, फ्री स्पेस की बात करते हैं। अगर ये विदाउट नॉट, यहाँ पे मतलब सिर्फ ये एप्सिलॉन है, तो पर्टिकुलर मीडियम की बात करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये हो गया। अब थोड़ा सा मैं एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू लिख दूं क्योंकि इसकी भी जरूरत पड़ेगी। एप्सिलॉन नॉट की जो वैल्यू है वो है 8.85 into ten to the power minus twelve. आप जस्ट इसी का रिवर्स कर दीजिए, coulomb square new पर न्यूटन मीटर स्क्वायर, ये एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू हो गई फ्री स्पेस के लिए। आप डायमें-, यूनिट निकाल सकते हैं, कोई मेरे ख्याल से ऐसा दिक्कत नहीं। डायमेंशन की बात करते हैं हम लोग। एप्सिलॉन नॉट का डायमेंशन ये है, जहां यहाँ पे m minus one L minus three T four A four. इस पर क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि छोटे क्वेश्चंस आने वाले हैं तो ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। हाँ, हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, हम, हम लोग एमएससी पास आउट हैं, we can do calculation in the examination, but अगर याद रहे तो टाइम की बचत होगी और साथ ही साथ एक्यूरेसी भी रहेगी। तो ये Coulomb's law का हो गया फॉर्मूला, और इससे रिलेटेड कुछ और बातें हम लोग जानेंगे। अगर हम Coulomb's law को सीजीएस में देखें, सीजीएस में देखें तो Coulomb's law का जो फॉर्म होता है वो, अ, Q one Q two upon R square का होता है। दैट मीन्स जो इसमें हम कांस्टेंट लेते हैं one by four pi epsilon naught, उसकी वैल्यू वन होती है। सीजीएस में one by four pi epsilon naught की वैल्यू वन होती है। तो कभी-कभी अगर आपको Coulomb's law F is equal to Q one Q two upon R square के फॉर्म में दिखे तो आप सपोज कर लीजिएगा या आप मान लीजिएगा कि वो सीजीएस फॉर्म में है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग चलते हैं। अ, अगर हम क्या कर दें, ऐसे पॉइंट्स बनाते चलें कि अगर हम, अ, चार्जेस को किसी फ्री स्पेस से निकाल कर किसी डाइलेक्ट्रिक मीडियम में रख दें तो फोर्स का एक्सप्रेशन क्या हो जाता है, F is equal to one by four pi epsilon naught K times, नीचे आपका यहाँ आ जाता है one by four pi epsilon के नॉट के मल्टीपल में के आ जाता है, Q one by Q two, Q one Q two upon R square. That means जो फोर्स होता है फ्री स्पेस में दो चार्जेस के बीच में, वो क्या हो जाता है, किसी मीडियम में one upon four, one upon K times हो जाता है, जहां के क्या है, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, परावैद्युतांक, जिसकी वैल्यू वन होती है एयर के लिए और मेटेलिक बॉडीज के लिए इनफाइनाइट होती है, ये मेटेलिक बॉडीज के लिए, और जो बीच के आपके मटेरियल्स होंगे उनकी अलग-अलग वैल्यूज होती है। आगे चलते हैं, इसके वेक्टर के फॉर्म में क्या वेक्टर फॉर्म होगा इसका, ये सिर्फ रिवीजन के तौर पे आप इसे लीजिए, जिसे आप अलग-अलग बुक्स में ढूंढेंगे तब आपको ये सारे मटेरियल्स मिलेंगे। तो मैंने इसको सब एक साथ किया हुआ है तो आपका समय का बचत हो जाएगा, इसलिए मैंने इसको एक साथ लिखा हुआ है। तो इसका वेक्टर फॉर्म लिखते हैं हम लोग, सदिश रूप F mod, vector F is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square unit R cap, unit vector R cap. तो ये वेक्टर फॉर्म हो गया। अब अगर हम चाहें तो इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, चूंकि हमारा जो यूनिट वेक्टर का डेफिनेशन होता है कि कोई भी वेक्टर अगर ए है तो वो मॉड ऑफ ए और यूनिट कैप का मल्टीपल होता है, दैट मीन्स मैग्नीट्यूड और, अ, यूनिट वेक्टर का मल्टीपल होता है। तो हम अगर यूनिट वेक्टर निकालना चाहें तो क्या आ जाएगा, vector A upon mod of A, ठीक है। तो अगर आर है तो हम क्या लिख सकते हैं, आर को हम ऐसे लिख सकते हैं R cap is equal to vector R upon mod of R. तो अगर हम यहाँ R vector R upon mod of R करेंगे तो ये आर स्क्वायर और ये आर क्या हो जाएगा आपका, मल्टीप्लाई करके आर क्यूब हो सकता है, आर क्यूब हो जाएगा। तो Q one Q two upon R cube into vector R. तो ये भी एक फॉर्म है, vector form of Coulomb's law. आगे चलते हैं हम लोग। अगर चार्जेस ओरिजिन पे नहीं है, यहां पे तो हम लोग क्या करते हैं, ओरिजिन को सपोज नहीं करते, लेकिन अगर चार्जेस हम किसी फ्रेम ऑफ रेफरेंस में बात करें और बात करें कि ओरिजिन पर नहीं है, तब हमारे जो Coulomb's law का फॉर्म है वो कैसा होगा। सपोज कर लो ये चार्ज हमारा यहाँ पे आ, कोई frame of reference X Y Z दिया है, ये Q1 चार्ज है जिसका पोजीशन वेक्टर R1 है और ये Q2 चार्ज है जिसका पोजीशन वेक्टर R2 है। इनके बीच का जो गैपिंग होगा या डिस्प्लेसमेंट वेक्टर होगा वो R1 माइनस R2 होगा। तब Coulomb's law का फॉर्म क्या होगा, when the charges are या charges at other than origin, यानी जब आवेश मूल बिंदु पर न हो, यानी हमारा ये ओरिजिन है लेकिन चार्जेस यहां पर हैं। तो यहां पर देखिए क्या होगा, फोर्स का तो जो वैल्यू है वो सेम होगा, बट हमें फॉर्म थोड़ा सा ध्यान देना होगा। तो one by four pi epsilon naught रहेगा अगर फ्री स्पेस में बात करें, क्यू वन क्यू टू भी रहेगा। नीचे क्या होगा, R one minus R two का हम लोग क्या कर लेंगे, मॉड लेके क्यूब कर देंगे और यहां पे R one minus R two कर देंगे, लेकिन ये मॉडुलस नहीं होगा, ये आपका वेक्टर होगा, ये मॉडुलस होगा।
तो ये आपका फॉर्म हो गया Coulomb's law जब चार्जेस हमारे ओरिजिन पर नहीं है। चलिए देखिए, अब हम अगर बड़ा इंटरेस्टिंग ये है, अभी तक जो हमने बात किया इसमें एक केस हमने बात किया कि जब हम चार्जेस को किसी डाइलेक्ट्रिक मीडियम में प्लेस करते हैं, तो थोड़ा इमेजिनेशन करिए कि मैं क्या कह रहा हूं कि ये Q1 Q2 charges हैं, ये पूरा का पूरा किसी डाइलेक्ट्रिक मीडियम में रखे हुए हैं। तब आपका जो फॉर्मूला था वो था one by four pi epsilon naught K Q one Q two upon R square, जबकि <coughs> सॉरी जबकि दोनों चार्जेस कहां पे हैं, आपके आ, किसी डाइलेक्ट्रिक मीडियम में है। लेकिन अगर मान लीजिए कुछ इस तरीके का केस है कि हमारे पास जो चार्जेस हैं वो कुछ ऐसे रखे हुए हैं, यानी Q1, Q2 और ये हमारा कोई डाइलेक्ट्रिक है, यानी परावैद्युत मीडियम डाइलेक्ट्रिक जिसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के यानी परावैद्युतांक के है, तब फोर्स का क्या फॉर्मूला होगा, ये आपको बहुत ध्यान से देखना होगा। अगर आर दूरी है और ये मान लीजिए कि इसकी जो थिकनेस है वो टी है, तब इसका जो फॉर्मूला होगा उसको ध्यान से देखिए। F is equal to one upon four pi epsilon naught into Q one Q two upon under root R minus T, T minus फिर रहेगा T under root K power cube. ये आपके लिए यहां पर नया है जो अभी तक आपने कभी बहुत रेयर ऑफ द रेयर कहीं नोट किया होगा। माफ कीजिएगा, यहां पर पावर टू होना चाहिए। ये तब की बात है जब चार्जेस के बीच में क्या किया है हम लोगों ने, किसी डाइलेक्ट्रिक मीडियम को प्लेस कर दिया है जिसकी थिकनेस टी है, तो ये फॉर्मूला आपका होगा। ये तो रही Coulomb's law से कुछ बातें। अब कुछ Coulomb's law के लिए properties हमें देखना होगा। सिर्फ आपको अपनी कॉपी में लिखते जाना है, हमें खोजने की जिम्मेदारी हमारी है। properties, तो properties अगर देखें तो पहला तो ये कि Coulomb's law जो फोर्स होता है वो ऑलवेज क्या होता है, दोनों चार्जेस के मिलाने वाली लाइन पर होता है। यानी अगर आप क्या करें, Coulomb's law देखें तो ये जो फोर्स होगा वो चार्जेस को मिलाने वाली लाइन पर ही आपको मिलेगा, है ना। तो it is always valid on line joining, यहां पे ज्वाइनिंग लिखा है, बाय द चार्जेस।
यानी दोनों आवेशों को मिलाने वा-, आवेशों को मिलाने वाली रेखा पर, मिलाने वाली रेखा पर ये आपकी फोर्स होगी। ठीक है, आगे नेक्स्ट पॉइंट, ये एक सेंट्रल फोर्स है। सेंट्रल फोर्स यानी कि अगर आप क्या कर लीजिए कि चार्जेस को किसी, मान लीजिए ये हमने चार्ज फिक्स कर दिया, ये Q1 चार्ज, ये Q2 चार्ज मैंने यहाँ पे रखा आर डिस्टेंस पर, और आर डिस्टेंस पर हमने कोई चार्ज Q2, फिर से Q2 यहाँ रख दिया, आर डिस्टेंस पर Q2 चार्ज यहाँ रख दिया, आर डिस्टेंस पर Q2 चार्ज यहाँ पे रख दिया। मैंने, मैंने इसी चार्ज को क्या किया, अलग-अलग पोजीशन पे रखा, यानी हमने एक तरीके से एक चार्ज को फिक्स करके और एक तरीके से इसको स्वैप कर दिया। तो हमने देखा कि ये यहाँ पर भी फोर्स की वैल्यू सेम है, यहाँ पे भी फोर्स की वैल्यू सेम है, यहाँ पे भी फोर्स की वैल्यू सेम है। तो आर डिस्टेंस पर आपने अगर चार्जेस को सेम रख के घुमाया तो फोर्स की वैल्यू नहीं चेंज हो रही, यानी फोर्स आप कह सकते हैं कि एंगल पर डिपेंड नहीं करता। कूलम्ब्स फोर्स एंगल पे डिपेंड नहीं कर रहा है यहाँ पे दो एंगल, दो चार्जेस के बीच में। तो ऐसी फोर्सेस को हम सेंट्रल फोर्स बोलते हैं, यानी जो फोर्सेस एंगल पे डिपेंड नहीं करते उनको सेंट्रल फोर्स कहते हैं। ठीक है, इट इज सेंट्रल फोर्स यानी केंद्रीय बल। नेक्स्ट हमें देखना है, ये एक स्पेशल रूल के तहत आप देखिए काम करता है, that is one upon R square. तो ये क्या है, it follows inverse square law, यानी जो भी फोर्स आपके वन अपॉन आर स्क्वायर पर डिपेंड करेगा उसे हम इनवर्स स्क्वायर लॉ फोर्स कहते हैं। जैसे ग्रेविटेशन फोर्स भी अगर देखें तो G F is equal to G M one M two upon R square. अगर आपको याद हो तो क्लास नाइन्थ में ये पहली बार आया था, फिर ट्वेल्थ में भी आया होगा। तो ये भी देखिए वन अपॉन आर स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है, तो इसको भी हम क्या बोलेंगे, इनवर्स स्क्वायर लॉ फोर्स। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि हमारा जो कूलम्ब्स फोर्स है वो भी क्या है, इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करता है। इनवर्स स्क्वायर लॉ को अगर हिंदी में बोलें तो वर्ग व्युत्क्रम नियम। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी पे हम लोग चलते हैं।
तो कूलम्स फोर्स जो होता है दो चार्जेस के बीच में, अगर मान लीजिए हमने क्या किया, ये देखा कि हमारे पास एक चार्ज Q1 है और दूसरा चार्ज Q2 है, ये आर डिस्टेंस पर रखे हुए हैं, जो भी इनके बीच का फोर्स था, हमने तीसरा चार्ज ले आ दिया। तो देखने में आता है कि इन दोनों के बीच का जो चार्ज था वो तीसरे चार्ज के आने से अफेक्टेड नहीं हुआ। दैट मीन्स आपका जो कूलम्ब फोर्स होता है दो चार्जेस के बीच में, वो तीसरे चार्ज के आने से किसी दो चार्ज के बीच का जो फोर्स रहता है वो अफेक्टेड नहीं होता। हाँ, आप इस कहेंगे सर कि इस पर चार्ज इसकी वजह से आ गया, इस पे इसकी वजह से आ गया, ओ दैट्स ओके, बट इनके बीच की जो इंटरेक्शन थी वो सेम रहेगी, ये इस बात का आप याद रखेंगे। तो ये आपको notes में लिखा हुआ मिलेगा, आप जाके टेलीग्राम पे डाउनलोड कर सकते हैं। हैंड रिटन notes, जो भी क्लासेस अपलोड होंगी, वीडियोस अपलोड होंगी, उससे रिलेटेड उस दिन का टॉपिक आपको हैंड रिटन हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको मिलेगा। साथ ही साथ जब हम कोई टॉपिक एंड करेंगे तो आपको हम मैं अप्रोक्सीमेटली 100 एमसीक्यूज क्वेश्चंस दूंगा, जिसे आप सॉल्व करके अपने कॉन्फिडेंस को बिल्ड अप कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको उसमें प्रॉब्लम होती है आप मेरे से भी बात कर सकते हैं। और आप मान लीजिए कि क्वेश्चन जो मैं आपके लिए तैयार करूंगा वो एक तरीके से आपको उसमें से एग्जाम में उस पैटर्न पे क्वेश्चंस जरूर मिलेंगे, तो इसलिए केयरफुली आप उसे करेंगे तो मेरे ख्याल से उस टॉपिक में आप फैंटास्टिक हो जाएंगे। चलिए ये बात हमने कर ली। नेक्स्ट हम प्रॉपर्टी अगर देखें तो कभी भी Coulomb's law का जो फोर्स होता है, यानी आपका कोलंबियन फोर्स होता है, वो इस बात पर डिपेंड नहीं करता कि आपने चार्जेस को किस टेम्परेचर पर रखा है या किस प्रेशर पर रखा है। तो Coulomb's law is free from the temperature and pressure, इसको भी लिखेंगे हम लोग, बहुत important, free from temperature and pressure, यानी वैद्युत बल, वैद्युत बल ताप दाब पर निर्भर नहीं करता, ताप दाब पर निर्भर नहीं करता। चलिए अब हम लोग देखते हैं इसकी लिमिटेशन, क्या क्या Coulomb's law हम कहां तक सीमित है। तो पहला लिमिटेशन अगर हम बात करें, सीमाएं इसकी कितनी है, तो सीमाएं इसमें पहला कंडीशन ये है कि चार्जेस क्या होनी चाहिए, स्टेशनरी होनी चाहिए, यानी चार्जेस जब तक स्टेशनरी हैं तब तक कूलम्ब फोर्स की आ, उनके बीच में वैलिड है, और जैसे ही मूव कर गई तो कूलम्ब फोर्स नहीं लगेगा। तो it is valid only for static charges, यानी ये स्थिर आवेश के लिए लागू होती हैं, लागू होता है, ऐसे कर लीजिए। ये मतलब यहाँ पे कूलम्ब के नियम से है। दूसरा पॉइंट चार्जेस के लिए, it is valid for point charge. अब यहाँ पे पॉइंट चार्ज का कोई डायमेंशन नहीं है, मतलब कोई साइज नहीं है मेंशन। पॉइंट चार्ज आपका अर्थ भी हो सकता है और कोई आपके इस चौक के टुकड़े के बराबर भी कोई पॉइंट चार्ज हो सकता है। डिपेंड करता है कि आपका जो पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन है। फॉर एग्जांपल जैसे मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, ये मैं चार्ज ले लिया Q1 और दूसरा चार्ज मैं पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन मतलब जिसपे हमें क्या करना है, इस, इसके कंपेयर में बात करनी है, वो लार्ज डिस्टेंस पे है। यानी ये चार्ज के चार्ज के साइज से ये जो चार्ज है दूसरा वाला वो बहुत ज़्यादा दूरी पर है। जैसे हम मान लीजिए हम अपने पृथ्वी पर हैं तो पृथ्वी को हम पॉइंट चार्ज सपोज कर सकते हैं अपने सौरमंडल के अकॉर्डिंग। तो जिस पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन की बात करें, दूसरे चार्ज की बात करें, वो कितनी डिस्टेंस पे है, इस बात पर निर्भर करता है कि कोई चार्ज पॉइंट चार्ज है या नहीं है। यानी ये कूलम का नियम, यानी ये केवल बिंदु आवेश के लिए लागू होता है, ये केवल बिंदु आवेश के लिए लागू होता है। और इसका रेंज क्या होता है? रेंज होता है न्यूक्लियर डिस्टेंस से इनफाइनाइट तक। यानी आप किसी चार्ज को 10 की घात माइनस पंद्रह मीटर से लेके इनफाइनाइट डिस्टेंस तक अगर रख देते हैं तो कूलम का फोर्स यानी कूलम्बियन फोर्स उसके बीच में काम करेगा। लेकिन अगर ten to the power minus fifteen के नीचे अगर चार्जेस को रखेंगे तो वहां पे काम, कूलम फोर्स नहीं काम करता। उसका रीजन क्या है, ten to the power minus fifteen metre यानी न्यूक्लियस का radius, nucleus of the atom का रेडियस। अब अगर आप देखें तो वहां पे प्रोटॉन भी है, यानी अगर, अगर हम बात करें न्यूक्लियस की तो न्यूक्लियस में क्या है, प्रोटॉन, प्रोटॉन है। तो यहाँ पे प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में क्या होना चाहिए, अकॉर्डिंग टू कूलम फोर्स इनमें रिपल्शन होना चाहिए। तो रिपल्शन होता है, लेकिन बावजूद इसके इतने नजदीक होने के बाद इनके बीच में जो कूलम फोर्स होना चाहिए वो स्ट्रांग होना चाहिए। तो कूलम फोर्स तो स्ट्रांग होता ही है, लेकिन आप देख रहे हैं कि ये एटम्स में जो है न्यूक्लियस में हमारा प्रोटॉन स्टेबल रहता है, मतलब उसमें ही रहता है, तो इसका साफ साफ मतलब है कि यहाँ पर कोई दूसरा फोर्स है जो कूलम्ब्स के अगेंस्ट में काम कर रहा है और जिसकी वजह से ये प्रोटॉन अपने न्यूक्लियस में बंधे हुए हैं। इस तर, इसको इस तरीके से एग्जांपल समझ लेते हैं कि अगर हम दो मैग्नेट को पास में ले आए तो किसी पोल पे उसका अट्रैक्शन होता है, लेकिन अगर हम अपोजिट पोल में मतलब पोल चेंज करके ले आए सेम मैग्नेट को तो रिपल्सन होता है। तो रिपल्सन तो होता ही है ना, लेकिन हम उसको क्या करते हैं, अपने हाथ के फोर्स से, अपने मसल्स के फोर्स से जाके चिपका देते हैं। तो क्या उनके बीच का मैग्नेटिक फोर्स खत्म हो जाता है? आंसर है नहीं, उनका मैग्नेटिक फोर्स रिपल्सन रहता है, बट आपने जो एक्सटर्नल फोर्स लगाया है वो काफी उससे स्ट्रांग है, दैट इज वाई वो क्या हो चुके हैं, चिपक चुके हैं। अगर वो आप क्या करिए, आप अपने हाथ से छोड़ दीजिए तो वो दूर दूर हो जाएंगे। सिमिलरली यहाँ पे कुलम्बियन फोर्स होता है बट इसका डोमिनेंस बहुत कम होता है। यहाँ पे डोमिनेंस किसका होता है, यानी प्रभाव किसका होता है, न्यूक्लियर फोर्स का, जिसे हम लोग स्ट्रॉन्ग फोर्स के नाम से जानते हैं। तो इसलिए यहाँ पर इसको नेग्लिजिबल मान लिया जाता है और माना जाता है कि ten to the power minus fifteen metre के नीचे अगर आपके चार्जेस रखे गए हैं तो वहां पर न्यूक्लियर कुलम्बियन फोर्स काम नहीं करेगा। तो ये कुछ बातें Coulomb's law से रिलेटेड रही, Coulomb's law की properties and limitations. I think आपको यहाँ तक बहुत अच्छा लगा होगा और अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को आप शेयर कर दीजिए ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच पहुँच सकें। और ये गारंटी है कि आपको मैं जो स्टडी मटेरियल दूंगा वो हंड्रेड परसेंट आपको एग्जाम में बहुत ही फायदे में लाने वाला है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट चलते हैं, जो हमारे टॉपिक के लिए रिक्वायरमेंट है हम सिर्फ उसी को पढ़ा रहे हैं आपको। मैं जानता हूं आप बहुत ज़्यादा खुद में ही आप विशेषज्ञ हैं, तो मुझे ऐसी चीज़ों में नहीं ले जाना है, बस मैं रिवीजन करा रहा हूँ, ये आप चीज़ों को रिवाइज करा रहा हूँ कि हाँ अगर हमें गॉसियन गॉस सरफेस या Gauss Gauss law Gauss law of electrostatics का यूज़ करके इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है तो हमें इन सब चीज़ों को जानना चाहिए। तो हम नेक्स्ट टॉपिक यूज़ कर रहे हैं, मतलब पढ़ने चल रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड यानी वैद्युत क्षेत्र। तो वैद्युत क्षेत्र का कॉन्सेप्ट बड़ा अजीब सा है, अगर आप मे बी बहुत टाइम लग जाएगा अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आप लोग रिक्वेस्ट क्या ऑर्डर करेंगे तो मैं अगली क्लास में वैद्युत क्षेत्र का कॉन्सेप्ट बताऊंगा कि वैद्युत क्षेत्र क्यों आया, क्या कॉन्सेप्ट है इसके पीछे का, क्या कारण है, तो मैं उसको डिस्कस करूंगा। लेकिन फिलहाल मैं सोचता हूं कि इन, इन चीज़ों का हमारे एग्जाम से कोई मतलब नहीं है, तो मैं सीधा आता हूं वैद्युत क्षेत्र यानी इलेक्ट्रिक फील्ड होता क्या है। तो अगर आप देखें कि किसी हम चार्ज को रखें तो किसी चार्ज को अगर मैंने प्लेस कर दिया तो इसके पास हम कोई दूर से चार्ज ले आ रहे हैं, तो यहां से मैं इसको ले आ रहा हूं, ले आ रहा हूं, ले आ रहा हूं, एक ऐसा रीजन मिलेगा चारों तरफ, चारों तरफ इसके ऐसा रीजन मिलेगा कि जैसे ही हम उस रीजन में एंटर करेंगे क्या होगा, इस चार्ज पर, इस चार्ज पर, इस चार्ज पर क्या करने लगेगा, ये फोर्स लगाने लगेगा। तो वो रीजन जिसके त, जिसके मतलब तहत अगर क्या हो, कोई दूसरा चार्ज आ जाए इस चार्ज के अराउंड, तो उस पर क्या करेगा, ये फोर्स लगाने लगेगा। तो उस रीजन को हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड बोलेंगे। यानी field around a charge in which it it applies a force of attraction और रिपल्सन ऑन अनदर चार्ज। अब ये कुछ आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर मान लीजिए कहीं पे एक फूल रखा है, गुलाब का फूल है ना, अब मौसम भी आने वाला है, गुलाब का फूल, तो गुलाब का फूल अगर मान लीजिए कमरे में रखा हुआ है, तो आप यहाँ पे मान लीजिए रखा हुआ है, आप इधर से आ रहे हैं, आप इधर से आ रहे हैं, तो आप क्या होगा, एक ऐसा रीजन आएगा कि आपको उसकी महक सुनाई देने, मतलब सूंघ-, सूंघने लगेगी या स्मेल होने लगेगी, ठीक है। तो जैसे जैसे आप इसके पास आते जाएंगे उसकी स्ट्रांगनेस बढ़ती जाएगी। तो ये क्या हो गया, इस गुलाब के फूल के चारों तरफ ये फील हो गया जिसमें वो क्या कर रहा है, आपको फील हो रहा है कि यहाँ पे एक फूल है। इसी तरीके से चार्ज है, ये चार्ज का एक ऐसा रीजन है जिसमें अगर कोई दूसरा चार्ज आएगा तो उसे क्या होगा, थोड़ा सा आपको, अ, फोर्स मतलब फील होगा। जैसे जैसे नजदीक आते जाएंगे तो स्ट्रांग फोर्स मिलता जाएगा। तो ये इससे हमें क्लियर हुआ कि किसी चार्ज के चारों तरफ का वह रीजन जिसमें वो दूसरे चार्ज पर क्या करता है, इलेक्ट्रिक फोर्स लगाता है, वो रीजन क्या बोला जाता है, इस पर्टिकुलर चार्ज का इलेक्ट्रिक फील्ड बोला जाता था। आई थिंक ये बातें आपको क्लियर हो गया। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की definition, the field around a charge in which it applies electric force on another charge is called electric field. यानी किसी आवेश के चारों तरफ का वह क्षेत्र क्षेत्र जिसमें वह दूसरे आवेश पर बल आरोपित करता है, कॉमा वैद्युत क्षेत्र कहलाता है।
ठीक है, तो ये तो क्वालिटेटिव डेफिनेशन हो गया। अब हम लोग क्वांटिटेटिव डेफिनेशन की तरफ पढ़ेंगे, मतलब कि ठीक है इलेक्ट्रिक फील्ड तो है, लेकिन किस कहाँ पर कितना है, किन बातों पर डिपेंड करता है, उसके लिए हम लोग जानेंगे intensity of the electric field. तो नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है intensity of the electric field. लेकिन आपको अगर कह रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड बताइए, ई से रिप्रेजेंट करते हैं, तो दैट मीन्स वो इंटेंसिटी ही पूछ रहा है। Elect-, intensity of electric field, short form में इलेक्ट्रिक फील्ड, यानी वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तीव्रता। तो ये क्या है, इसको आप उसी एग्जांपल से समझ सकते हैं कि आप समझ लीजिए कि चारों तरफ आपके गुल-, मतलब गुलाब का फूल है और चारों तरफ उसकी महक, अ, उड़ रही है। आप एंटर किए उसके रीजन में तो आपको कितना उसमें महसूस किया, कितना अफेक्ट किया, तो वो क्या हो गया उस पर्टिकुलर पॉइंट पे जहां पे आप उस गुलाब की महक को सूंघ रहे हैं, उस पर्टिकुलर पॉइंट पे गुलाब के महक यानी गुलाब का जो क्षेत्र है, electric field, uh, field of the, uh, rose, वो क्या कर रहा है आपके बॉडी पर या आपके स्मेलिंग पावर को कितना अफेक्ट कर रहा है, वही उसकी फील्ड स्ट्रेंथ हो गई, यानी इंटेंसिटी ऑफ दैट फील्ड। अगर हम बात करें इसी तरीके से वैद्युत क्षेत्र यानी इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो अगर आपके पास चार्ज है, है ना, तो चार्ज यहां पे इंटर किया यहां पर, तो इस, इसके यूनिट चार्ज पर ये कितना फोर्स लगाता है वो इस पर्टिकुलर पॉइंट पर क्या बोला जाएगा, intensity of the electric field. यानी intensity of the electric field कैसे डिफाइन होता है कि किसी इलेक्ट्रिक फील्ड रीजन में यूनिट चार्ज पर लगने वाला फोर्स जो होता है वो उस पर्टिकुलर पॉइंट पर intensity of the electric field बोला जाता है, यानी फोर्स पर यूनिट चार्ज। यहां पे क्यू नॉट क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, यूनिट चार्ज, ठीक है, या इसे कुछ बुक्स में इसी तरीके से भी दिखाया गया है, यानी क्यू नॉट जितना छोटा हो उतना अच्छा। दैट मीन्स अगर हम इस फी-, इसके फील्ड में, इस चार्ज के फील्ड में इस कोई दूसरा चार्ज ले आ रहे हैं तो इसकी वजह से इसकी क्वालिटी ऑफ द फील्ड्स पे डिफरेंट, डिफरेंट, अ, चेंज ना आए, तब हम क्या कर सकते हैं, हम इसको एग्जैक्टली मेजर कर सकते हैं कि इसका यहां पर कितना वैल्यू है। चलिए फटाफट इसकी, अ, क्वांटिटी जान लेते हैं कि किस टाइप की है ये। ये वेक्टर क्वांटिटी है, इट इज वेक्टर क्वांटिटी, सदिश राशि।
दूसरा यूनिट क्या होगी, इसकी दो यूनिट होगी, एक तो आप देख रहे हैं newton per coulomb, newton upon newton per coulomb, दूसरा इसका यूनिट है वोल्ट पर मीटर। जब हम लोग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पढ़ेंगे तो हम आपसे रिलेट, रिलेशन देख, देख, करके दिखाएँगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में रिलेशन होता है, वहाँ से हम इसको डिराइव कर सकते हैं। नेक्स्ट हम इसके डायमेंशन की बात करेंगे तो नेक्स्ट डायमेंशन हम लोग निकाल सकते हैं। सिंपल अगर हम एफ अपॉन क्यू का डायमेंशन निकाल लें, यानी M L T minus two और क्यू का ए टी होता है, यानी एम एल, ये आपका रहेगा ही, टी ऊपर जाएगा तो minus one, A minus one, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायमेंशन हो जाएगा। Minus two, I am sorry minus two, तो ये माइनस थ्री हो जाएगा। चलिए अब इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन किधर की तरफ होता है, अगर वेक्टर क्वांटिटी है तो हमें डायरेक्शन जानने की जरूरत है, तो it is always directed from away from the positive. तो direction of the field, direction of the electric field, यानी it is always directed away from positive charge, यानी पॉजिटिव चार्ज से दूर की, दूर की तरफ, away from positive charge and towards the negative charge. अब मैं बहुत ज्यादा इसके डिटेल में नहीं जाऊँगा, सिर्फ इसमें पॉइंट चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन हम लोग लिखेंगे, electric field due to point charge. तो ये आपका फॉर्मूला होता है E is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square, जहाँ Q आपका सोर्स चार्ज है, यानी जिसकी वजह से आप क्या कर रहे हैं, फील्ड निकाल रहे हैं, सोर्स चार्ज, और R is the distance from the charge from a from the from a point जहाँ हम क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हैं। चलिए हम जल्दी से दो तीन टॉपिक और कवर कर लें ताकि हम लोग नेक्स्ट लेक्चर की तरफ यानी कूलम, गॉस लॉ की तरफ बढ़ सकें। उसमें आता है आपका इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस यानी वैद्युत बल रेखाएँ।
ये क्या होती हैं? अगर आप किसी चार्ज को देखें, पॉजिटिव चार्ज को रखें, इसके बगल में हमने क्या किया, एक इमेजिन करो कि टेस्ट, टेस्ट चार्ज यानी स्मॉल क्वांटिटी का चार्ज हमने प्लेस कर दिया, तो ये क्या होने लगेगा, फ्री कर दें तो इधर मूव करने लगेगा। इसी तरीके से हम यहाँ पे रख दें तो यहाँ पे मूव करने लगेगा। इसी तरीके से हम यहाँ रख दें तो ये यहाँ पे मूव करने लगेगा। तो ये क्या है, टेस्ट चार्ज यानी, अ, स्मॉल क्वांटिटी का पॉजिटिव चार्ज। तो ये जो चार्जेस क्या करेंगी, पाथ ट्रेस करेंगी, वो माना जाता है कि ये क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हैं। दैट मीन्स ये इमेजिनरी लाइंस होती हैं जो ये दिखाती हैं कि हमारी जो टेस्ट चार्ज है वो किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में कैसे मूव करती है। तो ये सिंपल आपकी डेफिनेशन बन सकती है, it is the path trace by the unit positive charge, it is the path traced by the test charge in electric field of a charge, electric field of another charge. यानी यह, अ, परीक्षण, परीक्षण आवेश द्वारा चला गया मार्ग, चली गई मार्ग द्वारा चला गया मार्ग होता है, जबकि वह किसी, अ, वैद्युत क्षेत्र में रखा जाए। थोड़ा डेफिनेशन अजीब है लेकिन कंप्लीट है। चलिए फटाफट इसकी प्रॉपर्टी देख लेते हैं पाँच मिनट सात मिनट में हम लोग, फिर हमारा ये लेक्चर फिनिश हो जाएगा। एरिया वेक्टर को ध्यान में रखते हुए एरिया वेक्टर भी हम लोग आज डिस्कस कर लेंगे। चलिए अब हम लोग देखते हैं पहला पॉइंट properties में। इसमें तो पहली बात तो ये क्या होता है, ओपन कर्व होता है, इट इज ओपन कर्व, यानी इनका जो, अ, एंड होता है वो फिक्स्ड होता है। दैट मीन्स अगर आप देखें, अगर हम बात करें पॉजिटिव चार्ज से ये लाइंस क्या होती हैं, निकलती हैं और निगेटिव चार्ज पर जाके क्या होती हैं, खत्म हो जाती हैं। अभी हम लोग इसको नेक्स्ट पॉइंट पे लिखेंगे। लेकिन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस यहीं पर अगर आप देखें तो नॉर्थ पोल से निकल के साउथ पोल में फिर एंटर करती हैं, फिर साउथ से नॉर्थ की तरफ जाते हैं, इस वजह से वो क्लोज्ड कर्व है। इट इज ओपन कर्व, ठीक है, यानी ये खुला कर्व है, ठीक है, खुला वक्र है। दूसरा पॉइंट ये कि इट इज ओरिजिनेटेड, या हम इसको कहेंगे डाइवर्ज, इट डाइवर्जेस। डाइवर्जेस मतलब एक तरीके से खुला होना, ठीक है। डाइवर्जेस मतलब जैसे लाइट अगर आप देखें बल्ब से निकल के क्या होती है, डाइवर्ज करती है, तो it diverges from positive charge, and converges to negative charge. यानी अगर आपका पॉजिटिव चार्ज है तो electric field lines इस तरीके से निकलेंगी और नेगेटिव चार्ज है तो electric field lines इस पर आती हुई दिखेंगी। आइसोलेटेड की बात करें, यानी यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज दोनों आइसोलेटेड हैं, ठीक है। अब अगर आपको electric field lines दी गई हैं, मान लीजिए हमारे पास ये electric field lines दी गई हैं इस तरीके से, तो अगर हम किसी पॉइंट पर यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ कर दें, टेंजेंट मतलब स्पर्श रेखा, किसी बिंदु से टच करती हुई लाइन, जैसे मैंने यहाँ पे टेंजेंट लाइन खींच दिया तो इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड का ये डायरेक्शन देगा। इसी तरीके से मैंने यहाँ पे खींच दिया तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन देगा। इस तरीके से मैंने यहाँ पे खींच दिया तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन देगा। तो tangent at at a point on electric field line will give the direction of the electric field at that point. यानी किसी बिंदु पर, वैद्युत रेखाओं के किसी बिंदु पर यदि टेंजेंट यानी स्पर्श रेखा खींचा जाए तो वो उस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की दिशा बताती है। तो मैं इसको लिख नहीं रहा हूं, आप इसे नोट से लिख सकते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी पे हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट ये कि कभी ये इंटरसेक्ट नहीं करती, it does not intersect, because अगर वो क्या कर जाए, इंटरसेक्ट कर जाए, because if they intersect, because if they intersect then the direction of the field at that point, uh, direction of the field will be two, will be two at that point. और ये बात आपकी पॉसिबल नहीं है, which is not possible. That means अगर हम कहें तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस अगर क्या कर जाएं, इंटरसेक्ट कर जाएं, एट, तब क्या होगा, at the point of intersection, यानी जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही हैं उस पर हमें दो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन मिल जाएगी। और ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा पॉजिटिव चार्ज से नेगेटिव चार्ज की तरफ होता है। ऐसा आपको कभी नहीं दिखेगा कि नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड हो गई। तो अगर वो इंटरसेक्ट करती हैं तो इसी बात को क्या कर जाएगा, सपोर्ट कर जाएगा। That means electric field have the two direction. चलिए यहां तक की बातें हमको क्लियर हो गई। दूसरा नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। अगर आपने चार्ज, पॉजिटिव चार्ज के बगल में जैसे फील्ड लाइंस निकल रही थी, आपने निगेटिव चार्ज रख दिया, तो ये लाइन सब क्या होने लगेंगी, सिकुड़ने लगेंगी। सिकुड़ कर कहाँ जाने लगेंगी, नेगेटिव चार्ज की तरफ, ठीक है। तो ये सिकुड़ने की टेंडेंसी रखती हैं, जिससे वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को दिखाती हैं। यानी अगर दो चार्जेस अपोजिट नेचर की पास में रख दी जाएँ तो electric field line सिकुड़ने लगती हैं और जो एक तरीके से क्या करता है, आकर्षण यानी अट्रैक्शन को रिप्रेजेंट करता है। तो एक तो ये इनकी सिकुड़ने की टेंडेंसी है और दूसरा फैलने की भी टेंडेंसी है। That means अगर हम मान लो ये पॉजिटिव चार्ज इस तरीके से रखे हुए हैं, यहाँ पे फील्ड लाइंस निकल रही थी, लेकिन अगर हमने क्या किया, मान लीजिए और लाइंस ले लें, यहीं पर एक पॉजिटिव चार्ज रख दिया, तो होगा क्या, इनकी भी जो लाइंस होगी वो इस तरीके से, अब ये लाइंस इस तरीके से फैलने लगेंगी, मतलब कुछ इस तरीके से जाने लगेंगी कि ये इस चार्ज के पास ना जाए। तो एक तो इनकी सिकुड़ने की, दूसरा इनकी फैलने की क्वालिटी होती है, और फैलने के कारण जो होता है वो, वो ये दिखाता है कि ये प्रतिकर्षण का बल आरोपित करती हैं। चलिए कुछ और बातें इससे रिलेटेड, आप मटेरियल के लिए बिल्कुल इतना परेशान रहिए, आप जस्ट क्लास के बाद आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें जो देखना है, ये कभी भी अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किसी कंडक्टर पे आएँगी तो हमेशा नॉर्मली आएँगी, ठीक है। Electric field lines incident on conductor, incident on conductor normally always. अच्छा, इंसिडेंट करने के बाद, इंसिडेंट करने के बाद ये आपकी फील्ड लाइंस जो होंगी, मान लीजिए ये कंडक्टर है और इस पर इंसिडेंट हुई तो आपको ये दूसरी तरफ दिखेगी, लेकिन कंडक्टर के अंदर आपको फील्ड लाइंस नहीं मिलेंगी, कंडक्टर के अंदर आपको फील्ड लाइंस नहीं मिलेगी। तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस यानी वैद्युत बल रेखाएँ never enters in the, never enters in the conductor. इस बात का आप बहुत अच्छे से याद रखेंगे। चलिए अब स्ट्रेंथ ऑफ द फील्ड भी हम इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से देखते हैं। अगर आपको कहीं पैरेलल लाइंस दिख गई तो पैरेलल लाइंस आपकी यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड को दिखाती है, एक समान वैद्युत क्षेत्र। और कहीं पे अगर आपको एंटी पैरेलल लाइंस दिख गई, एंटी पैरेलल्स मींस जैसे आप मान लीजिए ये किसी चार से लाइंस निकल रही हैं, ये एंटी पैरेलल, तो ये नॉन यूनिफॉर्म यानी असमान विद्युत क्षेत्र।
चलिए इसी तरीके से ये पहला पॉइंट, अब दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, अगर कहीं आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस डेंसर हैं तो वो स्ट्रांग, जैसे अगर मान लीजिए चार्जेस से लाइंस देखें तो ये क्या होंगी, निकलती हुई प्रतीत होंगी ये पॉजिटिव चार्ज से। तो अगर आप इस रीजन में टहलें, इस रीजन में घूमें तो आपको क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन डेंसर महसूस होंगी। लेकिन अगर आप यहाँ पे चले आए तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस देखिए इनके बीच की दूरी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस अगर क्या हो, क्लोजर हो तो strong magnetic, strong electric field को शो करती हैं, और अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस दूर दूर हो तो आपकी ये वीकर इलेक्ट्रिक फील्ड को शो करती हैं। तो ये बातें कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड से रिलेटेड रहा। आई थिंक आपको ये पूरी क्लास समझ में आई। अगर आपको कहीं समस्या होती है तो आप हमारे चैनल के गिवन लिंक्स पे या गिवन व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट करके अपनी प्रॉब्लम्स पूछ सकते हैं और मैं जल्द से जल्द आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। हम रोज एक लगभग 40 मिनट का वीडियो अपलोड करेंगे और जिसमें हम कोशिश करेंगे कि कम शब्दों में आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट्स मिले। जो भी चीज़ें हम पढ़ाएंगे या जो भी चीज़ें हम शेयर करेंगे उसका आपको रिटन notes हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलता रहेगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। तो हिंदी के भी जो एस्पिरेंट्स हैं और साथ ही साथ जो इंग्लिश एस्पिरेंट्स हैं वो भी दोनों एक साथ तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद जब टॉपिक एंड हो जाएगा या टॉपिक एंड होते होते हम एक क्वेश्चन शीट में आपको शेयर करेंगे लगभग 100 क्वेश्चंस का, किसी भी टॉपिक का जो भी हम खत्म करेंगे, और उसके आप सॉल्यूशंस खुद करके आ, पहले देखेंगे, फिर आपको जो उसमें जिस क्वेश्चंस में प्रॉब्लम होगी आप मेरे से बात कर सकते हैं। उनमें से कुछ स्पेशल क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा, जो अप्रोच मैं बताऊंगा वो आपको अप्रोच एग्जाम में 100% फायदा करेगा। तो आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है, और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को आप क्या करिए, सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए और प्लीज़ प्लीज़ आप शेयर करिए ताकि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुँचे। हम मेरा मनोबल भी, हमारे चैनल के मनोबल में भी थोड़ा सा उछाल आए, क्योंकि इसके पीछे बहुत लोग लगे हुए हैं, बहुत लोगों का सेक्रीफाइस है। तो प्लीज़ थोड़ा ध्यान रखिए। धन्यवाद।